आज का वीडियो आप सभी के लिए बहुत इम्पॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ दो ऐसी प्रैक्टिसेस जिनका प्रयोग करके आप अपने शरीर की शुद्धि कर सकते हैं। शरीर में जो गंदगी जमा है सालों से, उसे ये खींचकर बाहर निकाल देगा, आपके शरीर को डिटॉक्स कर देगा। और वीडियो पूरा देखिएगा क्योंकि अंत में मैं आपके साथ शेयर करूंगी कुछ ऐसे टिप्स जिनका प्रयोग करके आप अपनी किडनीज को एकदम हेल्दी रख सकते हैं। नमस्कार, yog journey में मैं madhu choudhary आपका स्वागत करती हूँ। योग और आयुर्वेद के साथ साथ साइंस भी ये मानता है कि शरीर में रोगों का कारण है हमारे शरीर में आने वाली अशुद्धियाँ, जो तरह तरह के टॉक्सिन्स हैं, जो गंदगी है, जो जगह जगह जमा हो जाती हैं और रोगों का कारण बनती हैं। तो इन्हें साफ करने के लिए आप पहली क्रिया जो करेंगे उसे हम कहते हैं विरेचन क्रिया। क्या करना है आपको, इस तरह से मुट्ठी बना लेनी है, हाथों को ये दूर रखना है और यानी सांस छोड़ते हुए हाथों को अपने बगल में इस तरह से लगाना। इससे क्या होगा पहले समझ लेते हैं कि आपके बगल में जो लिम्फ नोड्स हैं वो क्लीन होगा, आपका जो लिम्फेटिक सिस्टम है जो शरीर से गंदगी को बाहर निकालने का काम करता है उसकी शुद्धि होगी। और जब लिम्फेटिक सिस्टम क्लीन होगा तो आप अपने आप स्वस्थ रहेंगे। तो रोज़ाना आप कम से कम 50-50 के दो राउंड्स कीजिए। करते हैं अब हम ये हम साथ में। मुट्ठी बना लीजिए इस तरह से और हाथों को ये ऊपर किया। देखिए, आप सभी जानते हैं कि हमारे शरीर में एक बहुत बड़ा फिल्टर लगा हुआ है जिन्हें हम किडनीज कहते हैं। ये रोज़ाना 200 लीटर से भी ज़्यादा खून को शुद्ध करती हैं, फिल्टर करती हैं। तो वो तो अपना काम कर ही रही हैं। हम अपनी तरफ से कुछ ऐसा करें जिससे शरीर में गंदगी जमा ही ना हो। इसके लिए एक क्रिया आपको बता रही हूँ जिसे हम कहते हैं कपालभाति। और इस कपालभाति के साथ एक ख़ास पॉइंट आपको दबाना है जिसका सीधा असर आपकी KIDNEY पर पड़ता है। तो कपालभाति कैसे करते हैं ये आप सभी जानते हैं। सांसों को बाहर छोड़ना करें आप अभी साथ में। एक लंबा गहरा सांस लें, पूरा सांस बाहर छोड़कर शुरू करें कपालभाति।
इसके साथ आपको ये पॉइंट दबाना है जो आपकी हथेली के बीचों बीच है। तो कैसे करेंगे आप? आराम से बैठ जाएं, कमर गर्दन सीधी कर लें, कपालभाति करेंगे। ये एक पॉइंट हुआ। दूसरा पॉइंट है आपकी ये जो लिटिल फिंगर है, छोटी वाली उंगली, ये जल तत्व को रिप्रेजेंट करती है, इसे आपको प्रेस करना है। इसका सीधा असर आपकी किडनीज पर पड़ेगा। तो कपालभाति करना है। रिलैक्स। ये आपको रोजाना करना है 10 मिनट। कपालभाति से और फायदे तो मिलते ही हैं, इसका सीधा असर आपकी KIDNEY पर पड़ता है। KIDNEY में स्टोन हो गए हैं, सिस्ट हो गई हैं, यूटीआई की समस्या है, पॉलीसिस्टिक KIDNEY है, क्रिएटिनिन का लेवल बढ़ा हुआ है, प्रोस्टेट की समस्या है, ओवरी में सिस्ट हो गई है, सूजन आ जाती है, तो आप पेट पर ठंडी पट्टी लगाकर कपालभाति कीजिए। एक तौलिया लेना है, पानी में भिगोकर उसे अच्छे से निचोड़ लीजिए और उसे पेट पर रखकर आप कपालभाति कीजिए। बहुत जल्दी बहुत अच्छे रिजल्ट्स आपको मिलेंगे। ये जो पॉइंट आपको बताया है ये आपके पैर के तलवे में भी है, तलवे के बीचों बीच और पैर की जो छोटी वाली उंगली है। दूसरी चीज़, मुद्राओं का अभ्यास। योग शास्त्रों में ऐसी मुद्राओं का वर्णन किया गया है जिनका काम ही है आपके शरीर में जो अपान वायु है, जो दूषित वायु है, जो टॉक्सिन्स हैं, उन्हें बाहर निकालने का। ऐसी ही एक मुद्रा है apan vayu mudra. कैसे बनानी है? पहले वायु मुद्रा बनाएं। ये पहली उंगली को अंगूठे की जड़ पर लगाना और अपान मुद्रा यानी आपकी जो मिडिल फिंगर, रिंग फिंगर और थंब है, इनके टिप्स को आपस में मिला देना। ये देखा, एक खरगोश जैसी एक आकृति बन गई। तो इसमें आपको पहली उंगली को पहले अंगूठे की जड़ पर लगाना और फिर अंगूठे के साथ इन दोनों उंगलियों को मिला देना। ये मुद्रा बनानी है। आसमान की तरफ हथेलियां, आंखें बंद करके पूरा ध्यान मुद्रा की तरफ। 10 मिनट से लेकर 45 मिनट आप इस मुद्रा की प्रैक्टिस करके देखिए। शरीर में जो मल मूत्र पड़ा पड़ा सड़ रहा है ना, जो रोगों का कारण है, जिसके कारण कभी एसिडिटी होती है, कभी अल्सर हो जाता है, कभी सिर में दर्द होता है, कभी जोड़ों में दर्द होता है, कभी ब्लॉकेजेस आ जाते हैं, वो सारी समस्याओं से आप अपने आप दूर रहने लगेंगे। एक बार में अगर प्रैक्टिस नहीं कर पाते हो तो आप इसे 2-3 टुकड़ों में कर लीजिए। खाली पेट करना है, ध्यान मुद्रा की तरफ लगा कर करना है। चलते फिरते टीवी देखते हुए मुद्राओं का अभ्यास अगर आप करते हैं तो यकीन मानिए कोई उसका आपको फ़ायदा होने वाला नहीं है, टाइम वेस्ट होगा आपका बस। और दूसरी मुद्रा जो है, इसका सीधा संबंध हमारे शरीर में जल तत्व से है। जब आप पानी कम पीते हैं ना, इसका बहुत गलत असर आपकी किडनीज पर पड़ता है। किडनीज में सिस्ट होने लगती हैं, तरह-तरह के इन्फेक्शन हो जाते हैं, महिलाओं में यूटीआई की प्रॉब्लम हो जाती है। तो इस जल तत्व को संतुलन में लाने के लिए आपको वरुण मुद्रा का अभ्यास करना चाहिए। तो ये जो आपकी छोटी वाली उंगली है, इसे अंगूठे से मिला देना। ये दोनों हाथों में ये मुद्रा लगानी है और आराम से आंख बंद करके बैठ जाना है। मेरे कहने से आप इस अभ्यास को करना शुरू कीजिए। आपकी अगर कोई दवाइयाँ चल रही हैं उनके साथ इन प्रैक्टिसेस को ऐड कीजिए। शरीर में 70% वाटर है, जब वो बैलेंस में आ जाएगा ना तो 70% समस्याएं तो समझ लीजिए ठीक हो गई हैं। और KIDNEY के लिए तो ये मुद्रा जो है ना वो बहुत प्रभावशाली है, आप ज़रूर इसका प्रयोग करें। हमारी जीवन शैली ऐसी हो गई है कि स्ट्रेस बहुत बढ़ता जा रहा है, छोटी-छोटी उम्र में स्ट्रेस के कारण KIDNEY की समस्याएं देखी जाने लगी हैं। तो अगर आप चाहते हैं आपको KIDNEY से जुड़ी समस्याएं ना हो, आपकी KIDNEY हमेशा स्वस्थ रहे, तो ये कुछ छोटे-छोटे टिप्स आपके साथ शेयर कर रही हूँ, इन्हें फॉलो कीजिए, बहुत ही असरदार हैं। आपकी KIDNEY पूरी उम्र सही तरीके से काम करेगी और आप स्वस्थ रहेंगे। सुबह-सुबह लौकी के जूस का सेवन करना ना सिर्फ KIDNEY के लिए, पूरे शरीर के लिए एक संजीवनी का काम करेगा। 7 दिन के अंदर अंदर आप ज़मीन आसमान का फ़र्क महसूस करेंगे। आप ये मान लीजिए कि शरीर का कायाकल्प करने वाला जूस है ये। एक और चीज़ जो हम सभी के घरों में आसानी से मिल जाती है वो है अदरक। अदरक की चाय आप पीजिए, वो दूध वाली चाय नहीं, पानी में अदरक को उबालना है। 1 कप पानी लीजिए, उसमें थोड़ा सा अदरक कस के डाल दीजिए और इसे आधा होने तक उबालिए। और फिर अगर आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा शहद मिलाकर पी सकते हैं, डायबिटिक हैं तो ऐसे ही पी लीजिए। इसकी एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ के कारण आप किसी भी तरह के इन्फ्लेमेशन से बचे रहते हैं, फ्री रेडिकल्स से दूर रहते हैं और यही आपके शरीर में एक हीरो एलिमेंट की तरह काम करता है। रिसर्च ये बताती है कि 70% लोग जिनकी KIDNEY में कोई समस्या है, उन्हें या तो ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम थी या डायबिटीज़ की प्रॉब्लम थी या वो बहुत ज़्यादा मोटे थे। तो इन तीनों समस्याओं से अगर आपको छुटकारा पाना है तो आप रोज़ाना वॉक करें और जब वॉक के लिए जा रहे हैं ना तो रास्ते में अगर कोई नीम का पेड़ आता है तो उसके 2-4 पत्ते आप चबा लीजिए।
नीम नहीं है तो तुलसी के पत्तों का रस लीजिए, दो पत्ते मुंह में रखें और उन्हें धीरे धीरे चूसना है और फिर पानी के साथ निगल लेना है। तुलसी के पत्तों को चबाना नहीं है। दूसरी चीज़, पांच एस हैं जिनसे आपको दूर रहना है। स्ट्रेस, सॉल्ट, शुगर, स्मोकिंग और सीडेंटरी लाइफस्टाइल। ये सारी चीज़ें ना सिर्फ KIDNEY की बल्कि आपके पूरे शरीर की दुश्मन है। कम पानी पीने से KIDNEY में सिस्ट बनने लगती हैं, स्टोन की समस्या बढ़ जाती है। एक नुस्खा बता रही हूँ, एक मुट्ठी जौ ले लीजिए और इसे तीन कप पानी में उबालिए। जब ये पानी आधा रह जाए, इसे छान कर इस पानी को रख लीजिए। दिन में दो तीन बार इसका सेवन आपको करना है। एक हफ्ता आप ये करके देखिएगा। जिनको बार बार स्टोन बनने की टेंडेंसी है ना, वो भी कम होती है और अगर ऑलरेडी स्टोन्स हैं तो उसमें भी फ़ायदा मिलता है। जौ के आटे की रोटी खाइए, जौ का दलिया खाइए, यानी जितना मोटा अनाज आप खाएंगे ना, आपके शरीर के लिए, आपकी किडनीज़ के लिए वो उतना ही हेल्पफुल रहेगा। और मूली, प्याज, लाल शिमला मिर्च, पत्ता गोभी, ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो आपकी KIDNEY पर बहुत अच्छा प्रभाव डालती हैं, KIDNEY के लिए बहुत फ़ायदेमंद रहती हैं। और मैंने बताया ना, डायबिटीज़ का सीधा असर आंखों पर पड़ता है, KIDNEY पर पड़ता है, न्यूरोपैथी की समस्या हो जाती है। उसके लिए कुछ खास आसन हैं, जैसे कि मंडूकासन, अर्धमस्तेंद्र आसन, पवन मुक्तासन, कपालभाति। ये तीन चार चीज़ें हैं जो सभी को रोज़ाना करनी चाहिए। हमें बीमार होने का वेट नहीं करना है, पहले से ही योग को, प्राणायाम को अपनी दिनचर्या का हिस्सा बनाएं ताकि हम हमेशा स्वस्थ जीवन का आनंद ले सकें। और ये तो आपने सुना ही है, an apple a day keeps the doctor away. रोज़ाना एक एप्पल खाइए, छिलके सहित खाइए, क्योंकि इसमें बहुत सारा फाइबर होता है। आपका पेट तो साफ होगा ही, आपकी KIDNEY पर इसका बहुत अच्छा असर आएगा, कोलेस्ट्रॉल भी नियंत्रण में रहेगा। तो अपने डेली रूटीन में ये छोटे-छोटे बदलाव लाकर अगर हम अपने आप को स्वस्थ रख सकें तो इसका करना तो बनता है। आप खुद भी करें और अपने फ्रेंड्स और फैमिलीज़ के साथ भी इसे शेयर करें और एक स्वस्थ समाज के निर्माण में अपनी भूमिका निभाएं। मैं हूं madhu choudhary और आप इस वक्त yog journey पर हैं। नमस्कार।